Hello friends, welcome on my YouTube channel Sushmita teaching tricks. तो आज हम बनाने वाले हैं लीव क्राफ्ट। उससे हम बनाएँगे एक सुंदर सी बर्ड। तो उसके लिए हमने ले ली है कुछ अलग अलग टाइप की लीव्स, कुछ लंबी, कुछ छोटी, कुछ चौड़ी। तो इस तरह से हमने एक लीफ ली है बड़ी सी, तो उसको हम इस तरह से सेंटर पर लगाएँगे। फिर उसका हमने बॉडी बनाया है और इसका फेस बनाने के लिए हम एक छोटी लीफ का इस्तेमाल करेंगे इस तरह से। तो ये हमारा आगे का हेड बन गया है बर्ड का। और अब हम उसमें एक लीफ का नोक कट करके इस तरह से उसकी बीक बना देंगे। तो ये हमारी बन गई है चिड़िया की चोंच। एक हमने छोटी लीफ ली है कट आउट कटिंग वाली, तो उसको हम इस तरह से लगा देंगे जो उसके पर को डिफाइन करेगी, पंखों को। तो ये हमारा पेस्ट नहीं हो रहा था, हमने दोबारा से अच्छे से ग्लू लगा के पेस्ट कर दिया है। तो अब हमने ली है जो लंबी लंबी लीव्स ली हैं पतली सी, तो उनसे हम बनाएँगे पीछे इस तरह से उसकी टेल। तो ये हमने दो तीन लीव्स लगाई हैं, कुछ थोड़ी चौड़ी हैं और कुछ पतली हैं, उसको आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं जैसे आपको ठीक लगे जहाँ पर। तो ये देखिए हमने ये लीफ लगा दी है इस तरह से, और ये हमारी बर्ड की टेल रेडी हो गई है। तो एक और लीफ बची थी तो हम उसको भी लगा देते हैं यहाँ पर, और जैसे ही हमारी ये लग जाएगी उसके बाद अब यहाँ पर बचता है हमारा लेग। तो लेग के लिए हमने ऐसे छोटी छोटी लीव्स वाली, जैसे कि शमी का पेड़ हो गया, उसकी एक लीफ ली है, तो उसको इस तरह से हम कट करके, तो हमें पैर उसके बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इस तरह से हम दो लीफ को दो दो करके कट करेंगे और यहाँ पर लगा देंगे। तो ये देखिए हमारे इसके लेग्स रेडी हो गए। अब हम ड्राई जो हमारे स्टेम है पतली पतली, तो वो किसी भी पेड़ की आप यूज़ कर सकते हैं। तो पहले हमने यहाँ पर आइज़ बना दी हैं, आप चाहें तो बिंदी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मैंने लीफ को ही कट करके यूज़ किया है। तो और यहाँ पर हमने ड्राई स्टेम ले लिया और इस तरह से उनको आप छोटे छोटे स्टेम लेके इधर उधर एडजस्ट कर सकते हैं, चाहे तो एक बड़ा स्टेम ले सकते हैं। तो इस तरह से हमने इसको यहाँ पर लगा दिया और इसमें कुछ लीफ ऐड कर दी। तो इस तरह से दो तीन स्टेम ऐड करके और फिर उनमें आप लीफ ऐड कर लीजिए, जिससे कि एक डाल वाला लुक आया और ऐसा लगता है कि चिड़िया डाल पर बैठी हुई है। तो बर्ड हमारी रेडी हो गई है। तो इस तरह से आप कोई भी एनिमल बना सकते हैं लीफ से। तो कैसी लगी आपको ये बर्ड, कमेंट में ज़रूर लिखें और लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें।